महात्मा बुद्ध के व्यवारिक उपदेश जो अपने को दमन नहीं कर सकता, वो दोसरों को वश में नहीं रख सकता मनिश को अन्ने से साहयता नहीं मिल सकती, अपने ही किये से काम चलता है मनिश को अपना कर्दव्य स्वयम पालना चाहिए पवित्रता और मलीनता मन की है कौन किसको शुद्ध कर सकता है मनिश को बिना कुछ पाई हुए भी आनंद से रहना चाहिए राग के समान कोई आग नहीं है द्वेश्ट के समान कोई हराने वाला पासा नहीं है शरीर के समान कोई दुख नहीं शांती की समान कोई सुख नहीं, आरोग्य परम लाब है, संतोष परम धन है, विश्वासी पुरुशी परम बंधु है, नर्वान ही परम सुख है, धर्मात्मा वही है जो धर्म अधर्म का निश्चे कर सके, वो पंडित नहीं, जो बहुत बोले, क्षमाशील, बैर रहित और अभय पुरुशी पंडित है, बाल पकने से कोई बड़ा नहीं होता, बड़ा वही है जो सत्य, अहिंसा, संयम, दम आदे का अवलंबन करे, सिर मुडाने से कोई श्रमन यानि सन्यासी नहीं होता, श्रमन वही है जो पाप रहित है, आलसी, समय पर न उठने वाले, तथा नि यानि ज्यान के प्राप्ति कभी नहीं होती, शुद्धि के लिए तीन मार्ग हैं, काया, वाने और मन के रक्षा करना, ध्यान से ज्यान होता है, बिना ध्यान के ज्यान नहीं हो सकता, एक भी भ्रम शेष न रहे, तभी नर्वान होगा, अखंड जूती, जुलाई 1956, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन्स मिलते रहें